तो चलो बच्चों इस वाले प्रॉब्लम को देखते हैं। इसमें क्या है कि ये सेमी सर्कुलर, यहाँ पर एक सेमी सर्कुलर वायर है जिसका लेंथ यहाँ पे इन्होंने दिया l और मास उसका m है, और एक पार्टिकल है जिसका मास m है, is at the centre of the circle. तो सर्कल के सेंटर में find the gravitational force of attraction between the these two. अब इसको करने का मैं दो मेथड आपको बताता हूँ। एक बताता हूँ मैं शॉर्टकट तरीका, पहले लॉन्ग वाला मेथड समझ लेते हैं कैलकुलस से। तो इसको अगर हम सॉल्व करने जाएंगे बच्चों, तो जो सबसे पहला मेथड है वो है कैलकुलस। कैलकुलस से कैसे करते हैं भाई, दो अगर मास है, एक मास एम वन है, पॉइंट मास है, और दूसरा पॉइंट मास एम टू है, तो इन पॉइंट मास के जो फोर्स होता है वो होता है G M one M two over R का स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये मतलब एक ये जो है एम मास वो तो पॉइंट मास है, और ये कैपिटल एम और l लेंथ ये पॉइंट नहीं है। तो पॉइंट नहीं है तो एक काम करते हैं, यहाँ से ये वाली जो लाइन है, ये, ये वाली जो लाइन है वो वर्टिकल वाली लाइन है, तो इस वर्टिकल लाइन पे यहाँ, यहाँ पर मैं एक छोटा सा एलिमेंट ले लेता हूँ, डिफरेंशियल एलिमेंट, और ये पॉइंट मास है। तो इ-, इस मास, ये वाला जो मास है और इस मास के बीच क्या हो जाएगा, अट्रैक्शन। तो ये जो मा, ये एंगल डी थीटा है, तो यहाँ से थीटा डिग्री पर जाके एक बहुत ही छोटा एलिमेंट लिया हूँ जिसकी ये वाली जो लेंथ होगी वो बहुत छोटा होगी डी एक्स, और ये डी एक्स एक आर के की तरह बिहेव करेगा। इस आर के की जो लेंथ हो जाएगी, इस आर के डी एक्स की लेंथ हो जाएगी आर डी थीटा। आर जो है वो रेडियस है और हमें रेडियस भी नहीं पता है बच्चों, ठीक है। तो ये तो रेडियस हम निकाल लेते हैं, पूरा circle two pi R, two pi R होता तो उसकी पूरी लेंथ कितनी होती बोलो, टू एल होता। तो यहाँ से टू ने टू को ख़त्म कर दिया, तो यहाँ से रेडियस की वैल्यू जो है एल अपान पाई आ जाएगा। तो L upon pi is nothing but it is the radius, ठीक है। तो यहाँ से जो आर के डी एक्स जो लेंथ आ जाएगा वो आ जाएगा L d theta upon pi. This is the L d theta upon pi, it nothing but is the differential element length की वैल्यू है। तो सबसे पहले इन दोनों पॉइंट मास के बीच में अट्रैक्शन फोर्स लिख देता हूँ, इस पॉइंट और इस, मान लो इस डी एक्स में लेट इस डी एक्स में कितना मास आया होगा डी एम, तो इनके बीच जो डी एम की जो वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, डी एम क्या है बोलो, mass per unit length multiplied by ये छोटा लेंथ, भाई मास कैसे है, लेंथ वाइज है, तो mass total mass per unit length L है, और इस डी एक्स की वैल्यू है L d theta upon pi. तो इस एल ने इस एल को ख़त्म कर दिया, ये जो छोटा मास है उस मास की value M d theta upon pi आ गया। क्यों? क्योंकि मास जो है वो लेंथ वाइज डिस्ट्रीब्यूट है, तो मैं बहुत आसान आराम से डी एम निकाल लिया, ठीक है। तो चलो इस डी एम और इस पॉइंट मास के बीच अट्रैक्शन फोर्स की वैल्यू रख देते हैं। तो ये जो डी एम है उस और स्मॉल फोर्स जो वैल्यू हो जाएगी वो जी एम डी एम और इनके बीच का सेपरेशन मतलब रेडियस ऑफ द सर्कल उसका स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से जो रेडियस है वो हम पहले ही निकाल चुके थे और डी एम, तो जी एम, ये वाला एम कौन सा एम है भाई, ये छोटू एम है, ठीक है, ध्यान देना ये जो है वो क्या है, एक छोटा एम है। तो छोटा एम की जो वैल्यू है वो यहाँ से मैं एक बार लिखता हूँ, तो ये जो छोटा एम है और डी एम हम पहले ही निकाल चुके हैं, capital M D theta upon pi और लेंथ रेडियस, रेडियस हम पहले ऊपर निकाले हैं, देखो रेडियस की value L square upon pi square, तो एल स्क्वायर और यह आ जाएगा पाई का स्क्वायर, तो एक पाई ने एक पाई को इधर ख़त्म कर दिया, तो जो डिफरेंशियल फोर्स की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी G capital M small M, बहुत स्मॉल फोर्स है, और यह आ जाएगा पाई और यह आ जाएगा एल स्क्वायर डी थीटा। तो देखो ये जो स्मॉल फोर्स आया है ये कुछ नहीं बेसिकली आ, बहुत ही छोटा फोर्स है, और ये किसके किसके बीच लग रहा है, स्मॉल पॉइंट मास और सर्कल के जो एक एलिमेंट है उसके बीच लग रहा है। अब जो डीएफ है इसको यहीं रहने देते हैं, तो इनके बीच जो अट्रैक्शन है ऐसे जो डीएफ है इस इसको ये जो डीएफ है वो ऐसे लग रहा है, ठीक है। तो डीएफ का एक कंपोनेंट तो इधर आ जाएगा जिसका नाम होगा डीएफ कॉस थीटा, और एक कंपोनेंट ऊपर आ जाएगा जिसका नाम होगा DF sine theta. Because we can not integrate the vector, ऐसे बहुत सारे एलिमेंट है डीएफ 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 जो इस पे ऐसे लग रहे होंगे, तो एक सिमेट्रिकली यहाँ पर भी ऐसा ही एलिमेंट होगा, तो वो भी इसको उतना ही फोर्स से अट्रैक्ट कर रहा होगा डीएफ से, ठीक है ना, थीटा डिग्री पर। तो इस तरह से इस तरह से सारे एलिमेंट, ये सारे एलिमेंट इसको ऐसे अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो इसलिए हम वेक्टर को ऐसे अट्रैक्ट कर नहीं सकते ना, इंटीग्रेट नहीं कर सकते। तो ये जो डीएफ है उसके भी कंपोनेंट करूँगा, तो ये जो डीएफ है तो वो आ जाएगा डीएफ कॉस थीटा और इसका परपेंडिकुलर कंपोनेंट आ जाएगा that is the DF sine theta. तो कुल मिला के जो इस पॉइंट पर ये जो ये है, ये जो बॉल है, छोटा सा बॉल है, इसका जिस पे लगने वाले सारे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट एक दूसरे को क्या कर रहे होंगे, कैंसिल कर देंगे, और सभी का जो भी एलिमेंट है सभी का vertical component DF sine theta add हो रहा। मतलब लिमिट लगा के जो लॉजिक ये बना, सिर्फ DF DF sine theta को जोड़ दें तो जो नेट फोर्स इस पे बनेगा उसका लॉजिक ये आ गया कि integration of DF sine theta. अगर ये बात आपको समझ में आती है तो ये क्वेश्चन आप कर लोगे। तो integration of d F sine theta कहाँ से कहाँ थीटा की value zero to theta is equal to pi. बस ये लॉजिक अगर अप्लाई कर दो हॉरिजेंटल वाले सारे कंपोनेंट कैंसिल हो गए तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो चलो अब इस लॉजिक को इम्प्लीमेंट ही कर देते हैं। तो एफ की जो वैल्यू आ जाएगी वो इंटीग्रल जीरो से पाई और डी एफ की वैल्यू डालो तो G capital M small M और पाई से मल्टीप्लाई करते हैं, इधर आ जाएगा एल स्क्वायर और ये आ जाएगा साइन थीटा डी थीटा। तो जो कांस्टेंट है उसको बाहर ले लेते हैं और बाकी हम लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर देते हैं। तो जो कांस्टेंट है वो capital M small M pi और ये आ जाएगा एल स्क्वायर, तो ये तो कांस्टेंट बाहर आ जाएंगे भाई, और इंटीग्रेशन बचेगा साइन थीटा डी थीटा और ये आ जाएगा जीरो से पाई। अब साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है G M small M pi over L square, sine theta का आ जाएगा माइनस टाइम्स कॉस थीटा, तो कॉस थीटा ये लिमिट गया जीरो से पाई, तो इसका मतलब ये हुआ कि minus G small M pi और ओवर ये आ जाएगा एल स्क्वायर और ये आ जाएगा cos pi minus cos zero, तो कॉस पाई माइनस वन, तो ये आ जाएगा two times G M small M pi over L square. This is the net force of the attraction between, this is the final solution of this problem. तो ये net force of attraction between these point mass and sphere. तो ये एक बहुत लंबा सोल्यूशन है, ऐसा मतलब कैलकुलस से तो ये तो करेंगे ही करेंगे, ऐसा इसमें कुछ है नहीं, छोटा सा एक एलिमेंट ले लिया गया है, उस एलिमेंट को लिमिट लगा के प्रॉपर तरीके से इंटीग्रेट कर दिया गया है। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आपको मैं शॉर्टकट मेथड बताता हूँ, सेकेंड मेथड। हालांकि ऐसा आ, हाँ सेकेंड मेथड है कि किसी भी पॉइंट पे फोर्स निकालने का सिंपल सा तरीका है, उस मास में उस पे ग्रेविटेशनल फील्ड या इलेक्ट्रिकल फील्ड से मल्टीप्लाई कर दो उस पॉइंट का, तो उस पे लगने वाला फोर्स पता चल जाता है। मतलब ये हुआ कि अगर एक हम लोग के पास सेमी सर्कल है, ये यहाँ पर सेमी सर्कल है, तो इस सेमी सर्कल का यहाँ पर कोई पार्टिकल है, तो यहाँ पर जो फील्ड की वैल्यू होती है, अगर आप फार्मूला पढ़े हो तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं पढ़े हो तो अभी आप आ, सीख लो, और फिर जब ग्रेविटेशन इलेक्ट्रोस्टेट आएगा तो उसमें मैं इसको डिराइव कर दूंगा। तो यहाँ पर जो नेट फील्ड होती है, उस नेट फील्ड की जो डायरेक्शन होती है वो यहाँ पे इस रिंग, इस रिंग की वजह से, ये जो रिंग है तो इस रिंग की वजह से बच्चों यहाँ पर जो नेट फील्ड होती है वर्टिकली डाउनवर्ड होती है, ई वाई।
और इस ई वाई की जो वैल्यू होती है वो होती है capital G lambda, capital G lambda mass per unit length और मल्टीप्लाइड बाय रेडियस और sine theta one plus sine theta two. तो ये भी एक आसान तरीका है। लैम्डा क्या है? लैम्डा जो है वो मास पर यूनिट लेंथ है, तो लैम्डा जो है मास पर यूनिट लेंथ, तो mass per unit length M है और ये वाला l है, और यहाँ से रेडियस की वैल्यू आ जाएगी, मतलब pi r is equal to L है, तो रेडियस की वैल्यू आ जाएगी l अपान पाई, तो ये रेडियस आ जाएगा। तो ये जब सब यहाँ से रखोगे तो ये आ जाएगा पाई कैपिटल जी अब एम और ये आ जाएगा l का स्क्वायर, तो नीचे बनेगा l का स्क्वायर और sine theta one sine theta two, जहाँ से रॉड ख़त्म होता है, जहाँ से ऑब्जेक्ट का ये एंड वन है एंड टू है और परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो ये थीटा वन है और ये थीटा टू है, तो थीटा वन और थीटा टू कितना आ गया, नाइन्टी आ गया, तो ये आ जाएगा थीटा वन थीटा टू नाइन्टी, तो साइन नाइन्टी प्लस साइन नाइन्टी, तो ये साइन नाइन्टी और साइन नाइन्टी ये मिलके टू बन जाएंगे, तो ये आ जाएगा टू जी एम और ग्रेविटेशनल फील्ड की वैल्यू अपान l का स्क्वायर आ जाएगा यार, ठीक है। तो l का स्क्वायर, तो l का स्क्वायर टू जी एम और यहाँ से तुम देखोगे रेडियस रखोगे तो l अपान पाई है, पाई भी तो रहेगा यहाँ, तो पाई आ जाएगा ना, रेडियस की वैल्यू है कोई l अपान पाई, l इधर बच गया, लैम्डा की वैल्यू की, तो जो फोर्स आ जाएगा इसमें स्मॉल मास से मल्टीप्लाई कर दो, two capital M small M pi over L का square, this is the final solution. तो ये इसका आंसर है। अब ये फार्मूला आप कहाँ पढ़े हो, कैसे पढ़े हो, नहीं पढ़े हो, तो मैं ग्रेविटेशन में आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक में डिराइव कराऊंगा ये, ठीक है। तो अभी इसको आप कहीं सर्च करो, रिसर्च करो, गूगल करो और खुद समझने की कोशिश करो। Thanks for watching this video.